लास्ट लेक्चर में हमने देखा था लाइक बिसिक सिंटेक्स ऑफ पी इस लेक्चर में हम डिसक्स करते हैं बाउट ड्राडाइपस ऑफ पी वैल इसके लिए मैं एक न्यू फाइल को क्रेट कर लेता हूँ जो पी है वो हमारी की टाइप्ट लेंगविज है इसका मतलब यहां पर ड्राडाइपस को डिक्लेर करने की जोड नहीं है बाशो करता हूं फिर थोड़ा सा समय में आएगा करें new like pocco2 is searching okay fine okay means की मेंकि फाइल टाइप में इस में मैं यहां पर किसी like जैसे हम किसी सी लेंगविज या किसी जावा लेंगविज की बात करते है हम वहां पे कोई भी जब हमने कुछ दिकलियर करना उता है हम वहां डॉन टोली टिवांट कि वादर इसrange whether it is string whether it is float whether it is boolean value and so on PHP में हमें किसी भी डिनर टाइप को डिफाइन करने के जोटने है means we don't need to define any data types in PHP okay just for example अगर मैं इको लिखता हूं इको जस फाइव प्लस nine okay means मैंने यहाँ पर okay it's just like it's five plus nine basically in teaser ही होगा हम चेक करते हैं कि क्या result define करेगा okay मैं back जाता हूं folder के PHP okay there are types it's 14 means means यह इस result को produce कर रहा है means यह recognize कर रहा है कि यह जो इको हमें print करना है five plus nine अगर मैं इसको course के अंदर embed करूं sorry अगर मैं इसको course के अंदर embed करूं okay means में पास same वही statement है just मैंने आप उसको course के अंदर ले लिए course indicate करेगा कि यह जो हमारा यह जो भी हमारे पास value है यह को करना वह एक as a string value है means हम पूरी की पूरी value को ही print कर रहे हैं okay हम check करते हैं okay means इसने five plus nine को as it is ही print कर दिया है अब हम इसकी data types को check करते हैं just for example मैं okay fine like पहले हम like variable declare करते हैं PHP में variables को define करने बाद मैं इसको अच्छे से explain करूँगा अभी हम just simple सी पात करते हैं एक variable लेते है variable को जो भी हमें define करना होगा तो हम इस डॉलर sign यूज़ करते हैं डॉलर sign indicate करेगा PHP को कि यह एक variable है okay मैंने एक variable लिया like for example number one जिसकी value मैं assign कर देता हूं just for example five okay means यहाँ पर मैंने यह नहीं लिया कि जो variable number one है वो वादर टीजर है वादर किया है कुछ भी मैं define नहीं किया okay मैं को variable लेता हूं like for example number two okay value is nine okay अब मैं इस में इन दोलों के sum को produce करता हूं sorry number two मैं नहीं लिखा okay number two is fine okay अब मैं कोंशी करते हैं like मैंने आप एक variable लिया number sum sorry sum variable है okay sorry sum is equal to number one plus variable number two okay okay अब मैं इसके result को पर चेक करता हूं like basically मैं नहीं आ पर कोई data type को define नहीं किया just मैं equal result को sum okay fine means की अब मैं सको print करके देखते हैं क्या आता है okay means यह इस result को produce 5 plus 9 is equal to 14 means किसे as it is result को produce कर दिया okay means की हमें हाँ पर data types को define करने ही जोती है अगर मैं इसकी value को change कर देता हूं just for example की 5 की जगा पे 5.9 कर देता हूं okay अब result आना चाहिए obvious बाता है result तो आए गई means की से में हमने यह नहीं बताया कि यह integer value थी float value है something हमें आपे same boolean values को या किसी और values को भी रख सकते हैं okay मैंने बोला कि इसमें अपने data types को define करने की को उसी value थी है उसके recording उसको data types के अंदर define कर देता है हम इसको check कर सकते हैं okay एक function a php function like where underscore jump okay यह indicate करेंगा कि like हम जो भी हमने value sign की है basically value data type क्या है just for example मैं इसमे value डालता हूं number one okay number one one हम number one को check करेंगे same मैं number two में like just for example जैसे हमें पर रहा कि like मैं number one में 5.9 डाला हूँ है like means वो एक float value है और number two है वो basically एक मेरे पास 9 है जो मेरे पास एक integer value है then मैं इसमें sum को भी डालूँगा जो को एक float plus integer result क्या रहा है float हमें पता है यह देखते हैं PHP को कैसे जीट करता है okay where underscore jump इसमें value जाली है number two okay fine okay then अब हमारे पास जो third variable मैं इसमें edge करूंगा where underscore jump okay इसमें मैं डाल रहां sum को it's fine okay fine means की अब हम यह check कर रहे है like की मेरे पास अब तीन basically values थी like number one जो मेरे पास float value है number two मेरे पास जो nine है जो एक integer value में एंटर किया और जो variable sum है उसमें float plus integer का summation है तो means वो भी float value ही okay php में देखें क्या result आता है the php इंटीजरों कैसे read करता है okay first one is the float means जो हमने 5.9 एंटर किया है वो एक float value है then second one number one number two is integer then the result sum is also float means की loosely type language वही जीज में बोला था कि हमें इसको data type define करने के ज़र्ट नहीं है जो php है वो इसको automatically एक data type define कर देता है तो आप result में देख सकते हैं हमने values को जस्ट जाला और इसके according उसने results को data type के अंदर save कर देखे है automatically उसने एक value integer को integer में लिया और float को float में लिया बलकि हमने अपने अगर आप इस program में चेक करेंगे तो इस में कहीं पर भी हमें data type को define नहीं किया ओके हमें और फिर यह लेकर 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 देखते हैं जस्ट फिर्जांपल मैं एक स्ट्रिंग ले लेता हूं तो मैंने एक जिस्ट एक वैल्यू ले रहा हूं एक वैल्यू ले रहा हूं जेडियेबल में डेकर लेकर कुछ भी रह सकते हैं आप और यहां पर एक स्ट्रिंग लिखता हूं हैलो फ्रेंड्स है और में इस वैल्यू को भी लाइक जाल देता हूं वैर्डंप में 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 बेसिकली आप यह यह लो वोल्ड है लो फ्रेंड्स लिखा है अब यह को किस डानटाइप में सेव करता है हम इस चीज़ को चेक करते हैं okay where ndr s ko dump which is हमें पता कि एक स्ट्रिंग है हम चेक करते हैं लाइक मैंने इसमें value को डाला okay हम रिजल्ट को चेक करते हैं okay fine it's a string and the length of the string is 13 means कि इसने ओटमेटिकली इसको एक like string में सेव किया हुए अब मैं कुछ changes करता हूं जो मैंने number one जो एक मैंने integer sorry fruit value डाला था इसको मैं quotes के अंदर लिखके देखता हूं कि basically क्या होता है कि हम value check करते हैं refresh okay fine means मैंने उस value को अगर quotes के अंदर दाला then उसने उसको automatically like 5.1 5.9 sorry यह बार पाद एक fruit value थी उसने इसको string में करोड कर दिया means की course यूज करने के बाद PHP उसको एक as a string लेके जा रहा है तो हमने course लिए then उसकी बता रहा है value 5.9 and the length of the string is three means की अब यहां पर means जब हमने code यूज करने है तो वो एक string होगा अगर हम without course कुछी जीज लिखेंगे numbers में like हम without quote कोई string नहीं लिख सकते हैं इसको हम देख लेते हैं चेक कर लेते हैं एक बार like एक हम variable लेते हैं value to okay हम without quote को लिखते हैं tummy string okay हम इसको भी एक वैक वैक जंप function में डालके देखते हैं it's value to okay value to fine okay हम इसको चेक करते हैं okay it's gives an error means की हम string को without quotes नहीं लिख सकते हैं नहीं यूज कर सकते हैं numbers को हम अगर numbers को हमने as a string print करवाना है like as it is same number को हम print करवाना चाते हैं रिया कुछ भी तो हम उसको quotes के दर embed कर देंगे then उसको as a string से पोस्ट करेगा अगर string को हम without quotes यह एक illegal value हो जाएगी ठीक है तो यहां पर वही जीजी syntax error something शो कर रहा हूँ okay line number six में यह चीज़ हमें इसको quotes के नतर डालना पड़ेगा just for example मैं इसको quotes के नतर लिख के देखता हूं okay fine now it's fine the string dummy string length is 12 okay means मेरे यहां पर मैंने float को declare किया float को integers को strings को अब हमारे पास values आती है like boolean अगर like just for example हमने boolean values को भी print कर वा रहा है okay अब like हम उसके लिए क्या use करेंगे okay हमारे पास just for example एक variable लेते हैं मैं लिखता हूं boole values which is equal to fine मैं लिखता हूं okay true okay अब यह एक boolean value है means values जो define हो रही है like जिसमें true लिखा मैं एक assign कर रहा हूं या false लिख सकता हूं ठीक है true false indicate करेगा कि यहां पर हम values को whether zero or one save करें just for example मैंने false लिखा okay मैं आपे where underscore jump use कर रहा हूं okay इसके अंदर मैंने value value की boole okay fine हम result check करते है इसका भी okay it gives a boolean value having false okay अगर मैं इसको चूच करता हूं true that's it save it okay okay it's give a boolean value having true value means की boolean के लिए हम without course true or false लिखेंगे ठीक है then वो उसको जो variable हमें declare किया है वो उसने एक boolean value को define करता है okay अब जब like just for example हमने को एक null value को define करना है like एक और मैं variable लेता हूं variable null okay इसके अंदर मैं attribute डलता हूं null okay हम check करते हैं इसको भी where underscore jump okay इसमें मैंने जो variable value डलता हूं null sorry null okay कुछ गरबर हुआ किया इसने इसको प्रिंट नहीं किया where underscore jump oh sorry यह variable नहीं है function okay हम check करते हैं okay it gives a null value means इसमें कुछ भी हमने save नहीं किया means हम इसमें different different data types को define किया हमने like इसमें समझा like basically strings क्या होते है number क्या होते है fruits values plus हमने boole value को declare के दिखा means की like just for example rather like simple सी चीज़ है कि हमें PHP में किसी भी data type को define करने की सुथ नहीं है कि हम जो भी value enter कर रहे है वो किस data type को block करेगा ठीक है PHP इसको खुद recognize करेगा कि basically यह data type क्या है उसके according यह उसको आगे define करतेगा ठीक है means कि PHP वही चीज़ PHP एक loosely typed language है आप यहाँ पे चेक कीजिए कोई शू होता है तो पूछिए okay fine मिलते हैं नेक्स लेक्चर में तिल दे बाइ-बाइ